हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है TEST IQ में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे machine design के previous exam में पूछे गए कुछ क्वेश्चन। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है ये हमारी सीरीज़ का छठा वीडियो है। इससे पहले हमने पांच वीडियो में अलग-अलग सब्जेक्ट के क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। यदि मैं बात करूं हमने कौन-कौन से सब्जेक्ट डिस्कस कर लिए हैं, refrigeration and air conditioning, power plant, heat and mass transfer, thermodynamics, theory of machine, और इस वीडियो में हम machine design डिस्कस करेंगे। एक एक क्वेश्चन को हम बहुत ही डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये वीडियो आपके टेस्ट के रूप में होगा हमेशा की तरह, और हर एक क्वेश्चन के जो आंसर है वो आप खुद देंगे और उसके बाद में आपको सॉल्यूशन देखना है और वीडियो के लास्ट में आपको कमेंट करके बताना है कि आपके कितने राइट हुए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, bending moment M and torque T is applied on a solid circular shaft. If the maximum bending stress equal to maximum shear stress developed then M is equals to. तो यहाँ पे आपको क्या दिया गया है कि maximum bending moment, bending stress और मैक्सिमम शियर स्ट्रेस जो है वो इक्वल है। यदि हम बात करें सॉलिड सर्कुलर शाफ्ट की, यहाँ पे हमको कौन सी शाफ्ट दे रखी है, सॉलिड सर्कुलर शाफ्ट। तो सॉलिड सर्कुलर शाफ्ट के लिए आपका मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस कितना होता है, सिग्मा मैक्स की मैं बात करूँ तो ये होता है आपके thirty two M upon pi D cube, ये होता है। और यदि मैं शियर स्ट्रेस बात करूँ, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस, तो वो होता है sixteen T upon pi D cube. और ये जो दोनों हैं सिग्मा, सॉरी सिग्मा मैक्स यानी कि मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस और मैक्सिमम शियर स्ट्रेस जो है वो आपके दोनों इक्वल दे रखे हैं। तो यहाँ पे हमको सिर्फ वैल्यू पुट करनी है, thirty two M upon pi D cube बराबर हो जाएगा sixteen T upon pi D cube. अब यहाँ पे देखिए पाई डी क्यूब से पाई डी क्यूब कैंसिल हो गया और सिक्सटीन टू या थर्टी टू, तो यहाँ पे m बराबर कितना हो जाएगा टी अपॉन टू। तो यहाँ पे m की वैल्यू ही पूछी गई है, तो ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। ये जो है आपके बेंडिंग इक्वेशन और जो है टॉर्शनल इक्वेशन है, ये जो है सॉलिड सर्कुलर शाफ्ट के लिए आते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, when helical compression spring is cut into halves the stiffness of the spring will be. तो यहाँ पे आपको जो है एक स्प्रिंग दे रखी है जो हेलिकल है। स्प्रिंग कोई भी हो यहाँ फ़र्क नहीं पड़ता, उसको जो है दो कट में डिवाइड कर दिया गया है, तो दोनों कट का जो स्टिफनेस है वो आपको पूछा गया है।
तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी को इसका डायरेक्ट आंसर आता होगा। तो वो डायरेक्ट आंसर आपको जो याद है वो कैसे आता है वो हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप, ये कोई स्प्रिंग है जिसका स्टिफनेस के है। यहाँ पे आपको हेलिकल दे रखा है लेकिन उससे फ़र्क नहीं पड़ता, स्प्रिंग तो स्प्रिंग होती है। अब हम इसको क्या करते हैं, दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। तो जैसे ही मैंने इसके दो पार्ट किए इक्वल पार्ट, तो यहाँ पे इसकी स्टिफनेस मान लो के ए है, इसकी भी के ए हो जाएगी। तो जो इन दोनों का इक्विवेलेंट होगा के इक्विवेलेंट, वो क्या हो जाएगा, one upon K A plus one upon K A. तो ये जो हम के इक्विवेलेंट निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा, ये आपका के ए बाई टू आ जाएगा। और जो के ए, यही तो आपको पूछा गया है कि नई जो स्प्रिंग कट हो गए दो पार्ट में होगी उसका कितना होगा, तो टू के इक्विवेलेंट। और ये जो इक्विवेलेंट है यानी कि ये पूरी स्प्रिंग की है, तो पूरी स्प्रिंग की हमने के इक्विवेलेंट को क्या माना था, के माना था, यानी कि ये टू टाइम्स हो जाएगी। तो ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। If a close closely coiled helical spring of mean diameter D is subjected to an axial load W, what will be the deflection of the spring? तो यहाँ पे आपको जो हेलिकल स्प्रिंग है वो दे रखी है, उसका जो मीन डायमीटर है वो डी दे रखा है, एक्सियल लोड जो है वो डब्लू दे रखा है, तो उसमें डिफ्लेक्शन कितना होगा वो आपको बताना है। जहाँ पे स्मॉल डी जो है ये किसका है, वायर का डायमीटर, और एन जो है number of active turns of the spring है, और जी है मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी। तो ये जो आपकी स्प्रिंग है, जैसे मैं यहाँ पे आपको हेलिकल स्प्रिंग जो है बना के बता देता हूँ। यहाँ पे आपका जो ये डब्लू लोड लगा रखा है, यदि हम इसके मीन डायमीटर की बात करें तो ये जो है आपका मीन डायमीटर हो जाएगा कैपिटल डी, और ये जो आपका वायर है, ये वायर, इसका भी कुछ डायमीटर होगा तो स्मॉल डी हो जाएगा। इसका जो कुछ मटेरियल है तो उसका जो मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी होगा, और यहाँ पे डब्लू लोड हो गया, और इसके जितने भी टर्न हैं टोटल टर्न वो कितने हैं, एन है। तो इसका जो डिफ्लेक्शन का फॉर्मूला होता है, यानी कि इस लोड की वजह से स्प्रिंग में कुछ लेंथ का जो चेंज आएगा उसको हम क्या बोलते हैं, डिफ्लेक्शन। इस डिफ्लेक्शन का फॉर्मूला होता है eight W D eight W D cube small N upon G D to the power four. ये फॉर्मूला होता है जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। ये आपको डायरेक्ट याद रखना है क्योंकि इसका डेरिवेशन काफ़ी बड़ा है। हमको जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कई बार आपको इसकी वैल्यू दे देगा और डिफ्लेक्शन पूछ लेगा डायरेक्ट। और कई बार ये जो फॉर्मूला होता है इसको थोड़ा सा अलग लिख लेते हैं, जैसे डी की जगह आर पुट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, डी बराबर हम क्या पुट करते हैं, टू आर। तो यदि हम टू आर पुट करेंगे तो डी की पावर थ्री है तो यहाँ पे भी टू की पावर थ्री हो जाएगी, टू की power three eight, eight into eight sixty four W R cube N upon G D to the power four. ये फॉर्मूला भी आपको कहीं पे देखने को मिल सकता है, इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A key connecting a flange coupling to the shaft is likely to fail in. तो यहाँ पे आपको पूछा गया है कि ये जो की है वो फ्लेंज कपलिंग में कौन से फोर्स से फेल होती हैं, सीयर से, टेंशन से, या फिर टॉर्सन से, या फिर बेंडिंग से। तो यहाँ पे आपको डायग्राम में दिख रहा है फ्लेंज कपलिंग, ये जो है आपकी फ्लेंज कपलिंग है। यहाँ पे देखिए एक शाफ्ट जो है वो दूसरी शाफ्ट से कनेक्ट है, जो जहाँ से पावर आ रहा है उसको हम ड्राइविंग शाफ्ट बोल देंगे और जिधर पावर जा रहा है उसको हम ड्रिवन शाफ्ट बोल देंगे, और ये जो है कनेक्ट होती है। यहाँ पे एक छोटी सी की लगी रहती है, अलग अलग टाइप की की होती हैं। ये की हम क्यों लगाते हैं, क्योंकि इनके बीच में कोई मोशन ना हो, ऐसे मोशन इनके बीच में ना हो, तो इस मोशन को रोकने के लिए हम की का यूज़ करते हैं। और ये जो है ज़रूरत के हिसाब से हम चेंज कर सकते हैं। और ये जो है वीकेस्ट पार्ट होता है इसका, क्योंकि हमारी कपलिंग नहीं टूटनी चाहिए। की टूट जाए तो ये जो है ईजिली अवेलेबल होती है। तो की जो है फेल किस में होती है, तो ये सीयर में फेल होती है, क्योंकि यहाँ पे जो फोर्स लगेगा वो सीयर फोर्स लगेगा। तो ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the maximum twisting moment of the shaft can be can resist in the is the product of permissible shear stress and dash. तो यहाँ पे आपको पूछा गया है कि जो मैक्सिमम ट्विस्टिंग मोमेंट होता है वो एक तो आपका सीयर स्ट्रेस और दूसरा किसका प्रोडक्ट होता है। तो आपको यहाँ पे वीडियो को पॉज करना है और इसका सॉल्यूशन करना है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। यदि हम बात करें टॉर्सन इक्वेशन की, टॉर्सन इक्वेशन क्या है, तो टॉर्सन इक्वेशन होती है टो अपॉन आर बराबर टी अपॉन आई पी। ये जो I P है पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, कई कई जगह आपको जे भी देखा देखने को मिलेगा, जी थीटा अपॉन एल। हमको क्या दे रखा है, मैक्सिमम ट्विस्टिंग मोमेंट निकालना है। जब हम बात करते हैं इन दोनों की, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं जब टी जो है आपका मैक्सिमम होगा तब ये जो आर है tau into I P upon R, R की वैल्यू, आर यहाँ पे क्या है, आर यहाँ पे रेडियस नहीं है, ये है डिस्टेंस फ्रॉम न्यूट्रल एक्सिस। जैसे मान लो ये आपकी शाफ्ट है, ठीक है, तो ये जो आपकी न्यूट्रल एक्सिस है इससे जो डिस्टेंस है, यानी कि यहाँ पे हम लेंगे तो ये स्मॉल are इतनी वैल्यू हो गई, और यदि हम मैक्सिमम लेंगे तो ये जो आर है कि, कितना होगा, इस शाफ्ट की रेडियस कैपिटल रेडियस होगी, तो ये आपका कैपिटल रेडियस में बदल जाएगा जब हम टी मैक्स लेंगे, यानी कि ट्विस्टिंग मोमेंट मैक्सिमम लेंगे। यहाँ पे आपको मैक्सिमम ही पूछा है तो हम कैपिटल आर लेंगे। तो अब यहाँ पे ये जो टो इंटू I P upon R जो होता है ना, ये क्या होता है? ये होता है आपकी polar moment of inertia upon radius. तो इसे हम बोलते हैं पोलर सेक्शन मॉड्यूलस। क्या बोलते हैं हम? Polar section modulus, tau into Z P. ये जो जेड पी है ये आपका क्या हो जाएगा? पोलर सेक्शन मॉड्यूलस, या फिर सिंपली हम बोल देते हैं पोलर मॉड्यूलस। तो ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। यही आपको पूछा गया है। तो सीरियस टेस्ट तो हो गया और दूसरा प्रोडक्ट क्या बचा? वो हमारा सेक्शन मॉड्यूलस बचा, पोलर सेक्शन मॉड्यूलस। अगला क्वेश्चन देखते हैं। In leaf spring the longest leaf is known as. तो यहाँ पे आपको डायग्राम में दिख रहा है, इसमें अलग अलग जो है लीफ के पार्ट हैं। ये सबसे छोटा है नीचे वाला, फिर इससे थोड़ा सा लॉन्ग है और सबसे ऊपर जो है सबसे लॉन्गेस्ट है, ये आपका सबसे लॉन्ग है। इस लॉन्गेस्ट लीफ को क्या बोलते हैं, इसका आपको नाम पूछा गया है। Lower leaf, master leaf, upper leaf या फिर नन ऑफ दीज. तो यहाँ पे आपको डायग्राम में लिखा हुआ मिल जाएगा मास्टर लीफ। सबसे जो लॉन्गेस्ट होता है उसे हम बोलते हैं मास्टर लीफ। तो ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। कई बार exam में जो है आपके ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं जो डायग्राम देके आपको पूछ सकता है। If the tearing efficiency of a riveted joint is 25% then what is the ratio of diameter of rivet hole to the pitch of rivets. तो यहाँ पे आपको जो है क्या पूछा गया है, ratio of diameter of rivet hole to the pitch of rivet, यानी कि डी अपॉन पी की वैल्यू आपको पूछी गई है। और दे क्या रखी है आपको, टीयरिंग एफिशिएंसी। तो यदि आपको टीयरिंग एफिशिएंसी आती है तो आप डी अपॉन पी निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स यदि आपको रिवेट से रिलेटेड कोई भी दिक्कत है तो यहाँ पे हाँ मैंने आपको दोनों वीडियो के थंबनेल दे रखे हैं। ये फर्स्ट पार्ट है, ये सेकंड पार्ट है। इन दोनों पार्ट में मैंने rivetes को बहुत ही डिटेल में डिस्कस किया है। तो फ्रेंड्स यदि आपको rivetes में कौन कौन से फेलियर होते हैं, कौन कौन सी स्ट्रेंथ होती है, रिवेट की एफिशिएंसी क्या होती है, ये सभी जो जानना है तो इन दोनों वीडियो को आप ज़रूर देखें। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे हमारे किसकी एफिशिएंसी की, टीयरिंग एफिशिएंसी की। यदि मैं टीयरिंग एफिशिएंसी की बात करूँ तो टीयरिंग एफिशिएंसी होती क्या है? टीयरिंग एफिशिएंसी होती है tearing strength to the plate strength. Plate strength, ये जो प्लेट स्ट्रेंथ होती है इसका मतलब ये है कि जब प्लेट के अंदर रिवेट के जो होल होते हैं वो यदि उसमें नहीं होंगे तब उसकी स्ट्रेंथ होगी, यानी कि ये मैक्सिमम स्ट्रेंथ होगी और ये टीयरिंग स्ट्रेंथ होती है। तो इन दोनों का जो रेशियो होता है वही क्या होते हैं, टीयरिंग एफिशिएंसी। तो टीयरिंग स्ट्रेंथ क्या होती है, P minus D into T into sigma permissible upon P into T into sigma permissible. यहाँ पे यदि आपको थोड़ा बहुत समझ में नहीं आया है तो मैं बता देता हूँ। जैसे आपका कोई ये आपकी प्लेट है, इस प्लेट की कुछ थिकनेस होगी टी, तो ये हमने थिकनेस टी लिख दी और पिच जो है ये हमने पी लिख दिया। पी इंटू दो जो होल होते हैं इनके बीच की जो डिस्टेंस होती है उसे हम क्या बोलते हैं, पिच बोलते हैं। तो यदि ये होल नहीं होंगे तो हम पिच पूरा ले लेंगे और होल होंगे तो इनमें जो आधा आर इधर आ रहा है आधा आर इधर आ रहा है, यानी कि हम पी माइनस डी कर देंगे। तो टीयरिंग स्ट्रेंथ जो है वो P minus D into T और सिग्मा परमिसिबल हो जाएगा और ये आपका टोटल प्लेट की स्ट्रेंथ हो जाएगी। तो यहाँ पे हम देख क्या देखते हैं, ये जो आपका टी और सिग्मा परमिसिबल दोनों कैंसिल हो जाएगा और P minus D upon P यानी कि one minus D by P, और ये क्या है आपका टीयरिंग एफिशिएंसी। तो यहाँ पे आपको क्या पूछा गया है, डी अपॉन पी, तो यहाँ से हम डी अपॉन पी निकाल देते हैं, one minus tearing efficiency, one minus tearing efficiency कितनी देर की है, ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो जीरो पॉइंट टू फाइव यानी कि जीरो पॉइंट सेवन फाइव हमारा आंसर आ जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। The rivet head for boiler application shown in the figure given below is. तो यहाँ पे आपको रिवेट का हेड दे रखा है, यानी कि रिवेट को हम हेड के हिसाब से डिफरेंट टाइप होते हैं। तो ये जो आपको हेड डायग्राम दे रखा है वो कौन सा है, स्नैप हेड है, पेन हेड है और कॉनिकल है या फिर स्टीपल है। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो डी करेक्ट हो जाएगा, स्टीपल। ऐसा हेड जब भी आपको दिखे तो आपको याद रखना है ये स्टीपल होता है। फिर हम बात करते हैं यदि स्नैप हेड की। स्नैप हेड कैसा होता है, यदि मैं ए की बात करूँ तो ये आपका ऐसा होता है, ये जो है स्नैप हेड। बी में क्या दे रखा है आपको, पेन हेड। पेन हेड कैसा होता है, मैंने आपको वीडियो में जब लेक्चर थ्योरी लेक्चर लिया था उसमें मैंने आपको बताया है अच्छे से। ये आपका पेन हेड होता है, ये स्नैप हो गया, ये पेन हेड हो गया, और सी आपका कौन सा है, कॉनिकल। कॉनिकल थोड़ा सा इसमें कोन जैसा हो जाता है हेड, ये आपका कॉनिकल हो गया, और ये कौन सा हो गया, स्टीपल। तो यहाँ पे आपको चारों समझ में आ गए होंगे, चारों को आपको याद रखना है, exam में कोई सी भी पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें। The object shown in the following figure is, तो यहाँ पे ये जो फिगर आपको दे रखा है ये किसका है, इसी का मैंने अच्छे से डायग्राम आपको ये दे दिया है। ये जो डायग्राम है वही ये डायग्राम है। ये क्या है, इसे हम बोलते हैं स्टड। क्या बोलते हैं, स्टड। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। <clears throat> बोल्ट क्या होता है, बोल्ट में एक तरफ हेड होता है और दूसरी तरफ उसके थ्रेड होते हैं, लेकिन जो आपका स्टड होता है स्टड के अंदर दोनों तरफ थ्रेड होते हैं। तो यहाँ पे इसका कुछ डिफरेंट यूज़ होगा तभी दोनों तरफ थ्रेड करते हैं। इसका यूज़ जैसे आपने देखा होगा सिलेंडर का जो हेड होता है ना, उस हेड को जोड़ने के लिए वहाँ पे हम ये जो आपका स्टड यूज़ करते हैं, पंप में भी यूज़ करते हैं और बहुत सारे इसके यूज़ हैं। और यदि हम बात करें इसके मटेरियल की, तो मटेरियल जनरली हम कास्ट आयरन या फिर स्टील का बनाते हैं।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। The bolt shown in the following figure represent a. ये जो आपको दे रखा है ये किसका डायग्राम है? Square bolt, T headed bolt, hook bolt या फिर आई बोल्ट। तो इस डायग्राम को मैंने थोड़ा सा बना, बड़ा बना दिया है यहाँ पे, देखिए ये अच्छे से आपको दिखेगा, दिख रहा होगा। तो ये क्या है? ये आपका हुक बोल्ट है। तो ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा, इसको आपको याद रखना है। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, a thread profile having included 55 degree angle is V thread, Acme thread, square thread या फिर विदवर्थ थ्रेड। तो यहाँ पे आपको बताना है कि थ्रेड के बीच में जो एंगल होता है वो 55 डिग्री किस में होता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये क्वेश्चन जो है exam में बहुत बार रिपीट होता है। ये RRB JE का क्वेश्चन है। RRB JE के जितने भी क्वेश्चन हैं वो आपके रिपीट होने के चांस उसमें सबसे ज़्यादा है। यहाँ पे मैंने सभी को डायग्राम के रूप में शो कर दिया है। सबसे पहले आपको दिया गया है विदवर्थ थ्रेड। विदवर्थ थ्रेड में यहाँ पे आपको एंगल दिख जाएगा। ये जो एंगल होता है वो 55 डिग्री होता है। कई बार आपको इसका हाफ एंगल भी पूछ लेते हैं, तो हाफ जो है 27 एंड हाफ होता है। तो यहाँ पे हमारा आंसर जो है वो डी करेक्ट हो जाएगा। विदवर्थ थ्रेड में थ्रेड का जो एंगल होता है वो 55 डिग्री होता है, ये याद रखना है आपको 55 डिग्री। फिर आपको वी थ्रेड दे रखा है, ये आपका क्या है, वी थ्रेड। तो वी थ्रेड में कितना है, 60 डिग्री। तो यदि मैं बात करूँ वी थ्रेड की तो आपको 60 डिग्री याद रखना है। फिर हम बात करते हैं एक्मे थ्रेड की। ये जो है आपका एक्मे थ्रेड है, एक्मे थ्रेड यहाँ पे कितना दे रखा है, 29 डिग्री। तो ये आपको याद रखना है 29। फिर हम बात करते हैं स्क्वायर की, तो स्क्वायर सभी को पता है कैसा होता है, 90 डिग्री। तो ये आपका 90 डिग्री हो गया। तो इन चारों को आपको याद रखना है, V thread 60 degree, Acme thread 29, square 90 degree और विदवर्थ थ्रेड 55। ये जो आपका एक तो एक्मे थ्रेड है, दूसरा विदवर्थ थ्रेड है, ये दोनों exam में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो एक में आपको 29 और विदवर्थ जो है 55, ये याद रखना है आपको। तो फ्रेंड्स ये थे टोटल 11 क्वेश्चन। 11 क्वेश्चन में आपको कितने आ रहे थे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और कमेंट करके ये भी बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा, ज़रूर बताएं, कमेंट ज़रूर करा करें। ये मैं आपसे बार बार बोलता हूँ, कमेंट करके बताएंगे तभी तो मुझे पता चलेगा कि वीडियो कैसा है। कोई भी कमी हो, कोई भी सजेशन हो, आप कमेंट में मुझे बता सकते हैं। तो वीडियो को कंप्लीट देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।